Hello guys, welcome to class 24। तो जैसा कि गाइज आज आपको पता है कि हमारा टॉपिक है Turner Trade. तो जिन भी बच्चों ने आपके Turner Trade से आपने आईटीआई किया हुआ है या फिर आपका बीटेक मैकेनिकल से हुआ है, Turner Trade चूज़ किया है, या फिर आपने डिप्लोमा किया हुआ है मैकेनिकल इंजीनियरिंग से, तो गाइज आपके एक सब्जेक्ट है टर्निंग, जो कि हम लोग मैकेनिकल इंजीनियरिंग वाले बच्चे होते हैं उसमें अपन लोग लेथ मशीन पढ़ते हैं, जिसमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के आप लेथ मशीन में टर्निंग ऑपरेशन देखते हो, आपके ऑब्लिक होती है, ऑर्थोगोनल होती है, अलग अलग हम लोग देखते हैं। बहुत टाइप की आपकी लेथ मशीन्स भी होती है, थ्री जो चक होती है, फोर जो चक होती है, टू जो चक होती है। तो गाइज आपको पता है कि भाई जो बच्चे आईटीआई वाले बच्चे हैं जिनके पास मटेरियल्स की दिक्कत आती है, क्वेश्चंस की दिक्कत आती है, तो वो किस तरह उस चीज़ को हैंडल करें। तो गाइज आपको Class24 जो है, मैं बाकायदा आपको सारा कुछ मटेरियल जो है वो प्रोवाइड करा रहा हूँ। कोई भी एग्जाम हो, ये सिर्फ ये नहीं है कि रेलवे के लिए ही पर्टिकुलर चीज़ है। आपको पता है इंडियन नेवी में भी अभी टर्नर की वैकेंसी निकली थी, ट्रेड्समैन की वैकेंसी निकली थी, कोस्ट गार्ड जो है इंडियन कोस्ट गार्ड है उसमें भी वैकेंसी निकली थी। तो जितने भी आपके पब्लिक सेक्टर यूनिट होते हैं, जो केंद्र सरकार के आपके होते हैं, आपको पता है पब्लिक सेक्टर यूनिट जिनको हम लोग पीएसयू बोलते हैं, तो उनमें डिफरेंट डिफरेंट ट्रेड्समैन की अलग अलग समय पे हर साल वैकेंसी आती है, खूब आती है। तो जहाँ पे भी आपको Turner Trade की जरूरत पड़ेगी, चाहे आप कोई भी एग्जाम दो अपनी, चाहे रेलवे का दो, चाहे कोई भी आप एग्जाम कोई कंपनी का दो, जो भी अगर आपका टेक्निकल सब्जेक्ट Turner Trade है तो सिर्फ और सिर्फ आपको यही मटेरियल आपको आराम से सिलेक्शन दिला देगा। हिंदी इंग्लिश की कोई दिक्कत नहीं है। मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ कंटेंट कैसा है। तो आपको पता है Turner Trade वालों के लिए लेथ मशीन में आपका आता है, लेथ मशीन से ऑपरेशन आते हैं। तो इस तरह सारा कुछ गाइस डायग्राम के हिसाब से होता है। आपको पता है ये लेथ मशीन होती है, ये आपका हेड स्टॉक होता है, ये टेल स्टॉक होता है, और हेड स्टॉक आपका फिक्स होता है, टेल स्टॉक क्या होता है आपका मूवेबल होता है, लीनियर मोशन होता है, लीड स्क्रू होता है। तो ये सारी चीज़ें मैंने इसके अंदर सारा लिखा हुआ है। ये जैसे आपका इंग्लिश में है, ये पूरा हिंदी में है, जो आपका पूरा लिखा हुआ है कि भाई कैसे कैसे। एक आपके सबसे बड़ी चीज़ है जो मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि आपको एक फॉर्मूला आता है guys, B is equal to pi D N by thousand, है ना। मैं आपको एक छोटा सा ये वीडियो जो है एक छोटा सा क्लिप बताता हूँ, है ना, उसके बाद आपको मटेरियल जो है वो बताता हूँ। एक फॉर्मूला जो है, जितने भी बच्चे मैकेनिकल इंजीनियरिंग है, है ना, या फिर आपके जो भी आईटीआई किया हुआ है Turner Trade, तो ये वाले फॉर्मूले से आपका हमेशा वास्ता पड़ा होगा, क्योंकि आपको पता है प्रोडक्शन इंजीनियरिंग में जब हम लोग पढ़ते हैं मशीनिंग में, तो वहाँ आती है कटिंग के लिए आती है, मटेरियल रिमूवल रेट के लिए आप जो कटिंग स्पीड यूज करते हो वी बराबर pi D N by one thousand. अब अपन इसको समझते हैं होता क्या है, ये फॉर्मूला कैसे आया है। देखो एक फॉर्मूला जो बार बार मैं बता रहा हूँ, बी बराबर पाई डी एन अपॉन एक हज़ार, है ना। लेकिन आप बोलोगे सर कभी तो लिखते हैं बी बराबर पाई डी एन बाई सिक्सटी, ये भी एक फॉर्मूला होता है। अब सुन लो मेरी बात, पाई डी एन बाई सिक्सटी बेटा ये जो होती है ये जो होती है ये आपकी होती है सर मीटर पर मिनट के अंदर। कितने के अंदर? ये जो आपको वेलोसिटी मिलती है ये आपको मिलती है कौन सी मात्रक में मिलती है? मीटर पर मिनट में। और ये जो आपको मिलती है बेटा ये मिलती है आपको मीटर पर सेकंड के अंदर। आप बोलोगे सर ये दोनों फॉर्मूले आए कहाँ से, वो सुन लो। देखो अपन लोग थोड़े से टेक्निकल आदमी है तो रटने पे कम भरोसा करते हैं, अपन लोग समझने पे ज़्यादा भरोसा करते हैं, साइंस के आदमी है। आपको सीधा सीधा एक फॉर्मूला पता है क्या बेटा, बी बराबर होता है आपका आर ओमेगा। आर क्या होता है सर? रेडियस होती है, त्रिज्या होती है। ओमेगा क्या होती है? एंगुलर वेलोसिटी, जिसको हम लोग बोलते हैं घूर्णन गति। वी क्या होती है? Linear velocity. आपको एक और फॉर्मूला पता होगा, ओमेगा बराबर जो होता है वो क्या होता है? घूर्णन गति होती है, two pi N by sixty. ये आपका सीधा सीधा फॉर्मूला होता है। तो आप इसमें जब पुट करोगे आर गुणा two pi N by sixty, तो गाइज आपको पता है आर इंटू टू, डायमीटर क्या होता है? दो गुणा त्रिज्या होता है क्या? बिल्कुल सर, दो गुणा त्रिज्या होता है या दो गुणा रेडियस। तो इसको सीधा सीधा इन्होंने क्या कर दिया बेटा, ये दो गुणा जो आर है इसको सीधा सीधा इसने डायमीटर लिख दिया है ना। अब अगर मैं इसकी बात करूं, एन क्या होता है सर? एन होता है आपका रिवॉल्यूशन पर मिनट। याद है आपको ये सब चीज? जब रिवॉल्यूशन पर मिनट होता है तो मिनट को किस में कन्वर्ट करेंगे? सेकंड के अंदर। जब सेकंड में कन्वर्ट करेंगे तो एक मिनट में कितना सेकंड होता है सर? साठ। इसलिए इसमें कितने का डिवाइड कर दिया बेटा? साठ का भाग दे दिया। क्लियर है? अब इसी को मैं आगे देखो, बी बराबर अपन ने लिखा इनको two R pi N by sixty, यही लिखा था क्या? बिल्कुल सर। और इसका मैंने मान बता दिया आपको, ये कितना हो गया? डी। तो बी बराबर सीधा सीधा इसको मैं लिख दूं डायमीटर गुणा पाई, पाई का मान कितना है बेटा? थ्री पॉइंट वन फोर गुणा एन, ठीक है, अपॉन सिक्सटी, सॉरी सिक्सटी डिग्री नहीं है, सिक्सटी है। तो ये सीधा सीधा आ गया बेटा पाई डी एन बाय सिक्सटी आ गया क्या? बिल्कुल सर। अब सुनो मेरी बात, अब आप बोलोगे सर डी जो है ये क्या चीज है बेटा? डी जो है डायमीटर है, ये किसके अंदर है सर? ये डायमीटर जो है ये मीटर के अंदर है। अगर फॉर्मूले या आपके क्वेश्चन के अंदर मीटर में लिखा हुआ है और बी जो इसमें निकलेगा ना बेटा, ये बी कैसे निकलेगा? क्योंकि डायमीटर इसमें मीटर में है, तो और एन को मैंने किसमें कन्वर्ट कर दिया? रिवॉल्यूशन पर मिनट था जिसको साठ का डिवाइड किया, साठ का भाग दिया तो उसको सेकंड में कन्वर्ट कर दिया। तो जो भी आपको ये फॉर्मूले से आंसर मिलेगा ये किसमें मिलेगा बेटा? मीटर पर सेकंड के अंदर। क्लियर है? इसी वजह से मैंने यहाँ पे जो लिखा है ना बेटा, देखो यहाँ पे आपके लिखा हुआ है कि b बराबर पाई डी एन बाई सिक्सटी, जो आपको फॉर्मूला यूज करना है मीटर पर सेकंड में आएगा। और यहाँ पे इस बात का ध्यान रखना, जो बच्चे गलती करते हैं वो डी किसमें है? मीटर के अंदर है, मीटर। क्लियर है? लेकिन आप बोलोगे सर ये जो फॉर्मूला लिखा हुआ है b बराबर पाई डी एन बाई वन थाउजेंड, ये कैसे आया फिर? ये तो आप मीटर पर मिनट बोल रहे हो। हाँ बेटा, ये जो फॉर्मूला लिखा हुआ है ना मीटर पर मिनट वाला, ये आपको मैं आपको करके बताता हूँ ये कैसे आएगा। फॉर्मूला टू गुणा आर पाई एन बाय सिक्सटी, ये था क्या?
W बराबर अपना था two pi N by sixty, yes और नो, यही था बेटा, सॉरी सिक्सटी डिग्री क्यों लिख रहा हूं, है ना, two pi N by sixty था। अब सिक्सटी जो है इसको मैंने सेकंड मीटर को सेकंड में कन्वर्ट किया है, वो आपके मिनट को सेकंड में कन्वर्ट किया है, इसलिए साठ का भाग दिया है। लेकिन अपन जब फॉर्मूला यूज करेंगे, अब की बार ये फॉर्मूला यूज नहीं करके सीधा सीधा लिखेंगे बी बराबर, ये बेटा मैं इसलिए बता रहा हूं कि आपके कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे। आज के बाद आपको है ना ये metre per minute, metre per second, इनमें दिक्कत नहीं आएगी। जो भी बच्चे लेथ मशीन पे न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं, चाहे वो मैकेनिकल इंजीनियरिंग के हो, बीटेक वाले हो, गेट दे रहे हो, आईएएस दे रहे हो, सबके लिए काम आएगा ये। क्लियर है? तो बी बराबर, अब की बार मैंने ओमेगा को बेटा किसमें कन्वर्ट नहीं किया, सेकंड के अंदर कन्वर्ट नहीं किया, और एन जो है अब की अब की बार भी इसमें आरपीएम में है, मैंने इसको सेकंड में कन्वर्ट नहीं किया है। ये क्या हो गया आपका टू पाई एन, साठ का भाग नहीं दिया है, तो मैंने क्या लिख दिया सर, आर गुणा टू पाई एन। क्लियर है? और आपका इस बार जो आर गुणा टू है ये क्या बन जाएगा, दो गुणा त्रिज्या, मतलब टू इंटू रेडियस। ये सीधा सीधा क्या बन जाएगा बेटा, इसको मैं सीधा लिख दूं डी पाई एन। अब की बार जो आप बोलोगे सर पाई डी एन ही आ गया, हाँ बेटा डी जो है यहाँ पे है एम एम के अंदर, किसमें है एम एम। अगर क्वेश्चन के अंदर आपको डायमीटर मतलब व्यास जो है वर्क पीस दे रखा है, जो भी कार्यखंड दे रखा है, अगर वो एम एम के अंदर दे रखा है तो एम एम को किसमें कन्वर्ट करोगे आप, पहले मीटर में कन्वर्ट करोगे। तो आपको जब एम एम को मीटर में कन्वर्ट करोगे तो भैया एक हजार का भाग दोगे कि नहीं दोगे, सो ये एक हजार का भाग दोगे कि नहीं दोगे, बिल्कुल देंगे सर। और आपको पता है एन को मैंने चेंज नहीं किया है, एन क्या चीज था आरपीएम, इसको मैंने अभी सेकंड कन्वर्ट कन्वर्ट नहीं किया है। तो जब कन्वर्ट नहीं किया है तो रिवॉल्यूशन पर मिनट और डी किसमें था मीटर में कन्वर्ट कर लिया, तो इसका क्या हो गया मीटर पर मिनट। जब आपको वेलोसिटी मीटर पर मिनट में निकालनी होती है या मीटर पर मिनट में होता है तो डायमीटर कितने किसमें होता है बेटा एमएम में। अगर डायमीटर आपका एमएम में है, वेलोसिटी आपको निकालनी है तो मीटर पर मिनट में आएगी, और अगर वेलोसिटी आपको मीटर पर सेकंड में निकालनी है तो उस केस में डायमीटर किसमें होगा मीटर के अंदर, और वहां पे पाई डी एन बाय सिक्सटी करना पड़ेगा। तो बेटा ऐसी छोटी छोटी चीजें हैं जो Turner Trade में जब न्यूमेरिकल आते हैं, आपके ट्रेड्स के क्वेश्चन आएंगे, तो वहां ऐसी छोटी छोटी चीजों की आपको जरूरत पड़ेगी। तो जाके बेटा Class24 ऐप डाउनलोड कर लेना, वहां पे आपको मैकेनिकल इंजीनियरिंग के बहुत सारे कोर्सेस मिल जाएंगे, है ना। ये सारा कंटेंट जो है वहां पे आपको प्रोवाइड कराया जा रहा है, है ना, विद द रेगुलर क्लासेस के साथ। तो जाके इसको देख लेना। और ये सारा कंटेंट है, इसके अंदर आपको सारे एंगल्स हैं, कटिंग एंगल्स है, साइड कटिंग एंगल्स है, सारा कुछ मिलने वाला है। ठीक है गाइस, तो Turner Trade वालों के लिए अब आपको कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है गाइस। देखो बच्चे चाहे कम हो चाहे ज़्यादा हो, मुझे इतना पता है कि बच्चों को पहले वेल्डर ट्रेड के लिए भी बहुत दिक्कत थी, वेल्डर ट्रेड वालों का मैंने क्लियर कर दिया। अब टर्निंग ट्रेड जो थी अपने, उसमें बच्चों के मैसेज आ रहे थे सर Turner Trade के लिए क्या करें। तो आपका कोई भी एग्जाम हो, चाहे आपका कॉलेज का एग्जाम हो, यूनिवर्सिटी का हो, चाहे आपके पब्लिक सेक्टर यूनिट का एग्जाम हो, या फिर आपका रेलवे का हो, Turner Trade है तो बाकायदा बिल्कुल चिंता लेने की जरूरत नहीं है। मटेरियल करो, क्लासेस देखो, न्यूमेरिकल सॉल्व होंगे, सारा कुछ होगा, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है गाइस, चलिए thank you so much guys, Class24 से जुड़ने के लिए thank you so much guys.